दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Volkswagen Taigun का मिडिल वेरिएंट हाई लाइन 2023 अपडेटेड वेरिएंट मैं आपको चेक करा रहा हूं, जिस गाड़ी पे इंजन एंड थोड़े बहुत फीचर्स में चेंजेस किए गए थे। आज अपने इस वीडियो में सारी डिटेल में बात करेंगे। ये गाड़ी वन लीटर के पेट्रोल इंजन पे आती है, टीएसआई पेट्रोल इंजन पे, जिसमें B S six phase two वाले जब चेंजेस हुए थे तो यहाँ पे माइलेज पहले से इंप्रूव हुआ। 19.87 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज क्लेम किया जा रहा है प्रेजेंट में, लेकिन पावर एंड टॉर्क में फिलहाल कोई चेंज नहीं था। वन वन फाइव पी का पावर और वन सेवेंटी एट एन का टॉर्क ये गाड़ी अभी भी जनरेट करती है। प्राइस वाइज जो है वो आपको पड़ता है इस समय प्रेजेंट में ex showroom cost thirteen lakhs seventy three thousand nine hundred rupees, जो कि यूपी में सारे एक्सपेंसेस जोड़ दे तो तकरीबन सिक्सटीन लाख रुपीज़ की ऑन रोड गाड़ी आ जाती है। चलिए आज के अपने इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें दिखाने जा रहा हूँ हाईलाइन वेरिएंट की। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इस गाड़ी का फ्रंट लुक, जिसमें यहाँ पे अगर हम बेसिक वेरिएंट से कंपेयर करते हैं तो थोड़ा बहुत ग्रिल्स में चेंजेस हो जाते हैं। यहाँ पे जो है क्रोम एलिमेंट्स और ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं। इस साइड पे देखिए यहाँ पे क्रोम आपको एडिशनल देखने को मिलता है। बाकी नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे फॉग लैम्प भी दोस्तों ये वेरिएंट कवर कर लेता है और साइड्स में यहाँ पे देखिए सब क्रोम को यूज़ किया गया है। हेडलैम्प्स हालांकि कोई भी चेंज नहीं है, ये headlamps basic variant comfort line जैसे ही दिए हुए हैं, हाइलोजन रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं और इस साइड पे देखिए डीआरएल लाइट्स को प्लेस किया गया है। चलिए बात करते हैं साइड की और साइड से आपको कंप्लीटली चेक करा देते हैं हाईलाइन वेरिएंट, जिसमें स्टार्ट हो जाते हैं एलॉय व्हील्स। इस सिल्वर कलर के मल्टी स्पोक एलॉयज आप इसमें देख सकते हैं, जिसका साइज़ जो है वो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है two zero five oblique sixty R sixteen inch के ये व्हील्स मिलते हैं। इंडिकेटर्स प्लेसमेंट जो है वो मिरर्स पे है, जो कि इस गाड़ी का स्टैंडर्ड फीचर है। ऊपर की तरफ रूफ रेल जो है ये सिल्वर कलर की आपको इस वेरिएंट से मिलती है, बेसिक वेरिएंट में ब्लैक कलर की दी हुई है। चलिए बात करते हैं इस गाड़ी के बैक साइड पे और बैक प्रोफाइल आपको चेक करा देते हैं, जिसमें खूबसूरत है स्टैंडर्ड इसके कनेक्टिंग इन्फिनिटी टेल लैम्प्स जो कि एलईडी बेस दिए हुए हैं। रियर वाइपर डिफॉगर भी दोस्तों ये वेरिएंट कवर कर लेता है। ऊपर साइड जब चेक करेंगे तो शार्क फिन एंटीना देखिए इसमें दिया हुआ है पियानो ब्लैक फिनिश में। और एक और प्लस पॉइंट हो जाता है इस गाड़ी का, इस वेरिएंट से रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिलने लगता है, स्टैंडर्ड है इसमें सेंसर्स। तो यहाँ पे दोस्तों एक्सटीरियर से मैंने आपको इस गाड़ी को बता दिया है। चलिए बात करते हैं इंटीरियर्स में और देखते हैं क्या कुछ इसमें फीचर्स मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर प्रोफाइल की, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर लगता है, क्योंकि इसका जब हम डैशबोर्ड चेक करेंगे तो ये देखिए इसके डैशबोर्ड पे मिल जाता है, यहाँ पे खूबसूरत सा लुक दे रखा है, थोड़ा सा ग्लॉसी फिनिश है, सिल्वर पैटर्न दिया हुआ है, एम्बियंट लाइट्स भी वाइट कलर की आप इसके डैशबोर्ड में चेक कर सकते हैं। बाकी इस साइड पे थोड़ा सा फिनिशिंग्स वगैरह यहाँ पे बेटर हो जाती हैं। आ, आते हैं थोड़ा सा इधर की तरफ और स्टीयरिंग भी देखिए इसमें लेदर रैप्ड दिया हुआ है। बाकी स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स वगैरह चेक कर सकते हैं। आ, जो लॉक है यानी जो इसकी की है उसमें रिमोट सेंट्रल लॉकिंग मिल जाती है दोनों की पे, हालांकि ये भी जो है कंफर्ट लाइन पे भी दिया हुआ है, फ्लिप की मिलती है और जो है जरा इग्निशन को ऑन कर देते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे मटेरियल की, तो देखिए सब फैब्रिक मटेरियल सेटिंग्स है, स्टैंडर्ड है, ड्राइविंग सीट हाइट एडजस्टमेंट्स के साथ चारों पावर विंडोज़ हैं जिसमें ऑटो अप और ऑटो डाउन का फीचर आपको इसमें मिल जाता है और ऑटो अप के टाइम पे यहाँ पे एंटी पिंच वाला फीचर भी दोस्तों इसमें आ जाएगा। इसके अलावा जब आउटसाइड मिरर्स चेक करेंगे तो हाई लाइन वेरिएंट से दोस्तों मिल जाते हैं इसके आउटसाइड मिरर्स इलेक्ट्रिक फोल्डिंग आ जाएंगे और जो एडजस्टमेंट्स है इलेक्ट्रिकली वो स्टैंडर्ड है इस गाड़ी में। इसके अलावा बैक डोर आपको चेक कराते हैं, बैक सेटिंग्स दिखाते हैं क्या कुछ मिलेगा। तो यहाँ पे जो आर्मरेस्ट हैं ये सब सॉफ्ट ट्रिम पे दिए हुए हैं, स्टैंडर्ड फीचर है इस गाड़ी का। इसके अलावा जो हेड रेस्ट हैं ये भी स्टैंडर्ड है, आपको तीन हाइट एडजस्टेबल हेड रेस्ट मिलते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड नहीं है इसका पीछे का आर्मरेस्ट। ये आपको जो है हाई लाइन और टॉप लाइन दो वेरिएंट मिलता है जिसमें दो कप होल्डर्स दिए हुए हैं। इसके अलावा जो है कंफर्ट की बात करते हैं तो रियर एसी वेंट अगेन इस गाड़ी का स्टैंडर्ड फीचर है। इस साइड पे ये वाला वेरिएंट दो टाइप सी चार्जिंग पोर्ट्स को कवर कर लेता है। स्पेस वाइज कोई भी कमी नहीं है इसमें, अच्छा खासा पीछे लेग रूम है, अच्छा जो है इसमें थाई सपोर्ट दिया हुआ है। और ऊपर साइड देखेंगे तो ग्रेप्स और सेंटर पे मिलेगी केबिन लाइट। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको पीछे की चीज़ें चेक कर ली हैं। आप चलिए ज़रा बूट एरिया दिखाते हैं, फिर बात करेंगे हम इधर आगे बैठ के और क्या चीज़ें मिलती हैं हाई लाइन वेरिएंट में। तो फटाफट आते हैं इस गाड़ी के बैक साइड पे और जो है चेक करते हैं। पार्सल ट्रैगन दोस्तों इसी वेरिएंट से स्टार्ट होती है। 385 लीटर का बूट स्पेस आप इसमें देख सकते हैं। बूट लैम्प अगेन स्टैंडर्ड है, हमने कंफर्ट लाइन आपको चेक कराया था उसमें भी दिया हुआ है। और स्पेयर व्हील जो है ये स्टील पे दे रखा है, एलॉयज़ पे नहीं दिया हुआ है इस वेरिएंट पे। एलॉय व्हील्स आते हैं और साइज़ भी जो है वो एक इंच छोटा है, 15 इंच का स्पेयर व्हील है। बाकी एलॉयज़ जो हैं वो 16 इंच के मिलेंगे। एक अच्छी चीज़ है दोस्तों, अगर आपको लगेज स्पेस मैनेज करना है और पीछे बैठना भी है तो उसके लिए इसमें एक प्रोविज़न मिल जाता है यहाँ पे 60-40 स्प्लिट सीट्स का। आप देखिए इस साइड पे आप एक बड़े से लगेज को रख सकते हैं, इधर दो लोग बैठ सकते हैं या फिर वाली सीट उठा लीजिए, इसको गिरा दीजिए, जैसे भी आपको मैनेज करना है आप कर सकते हैं। और अगर हम दोनों सीटें गिरा देंगे तो 1405 लीटर का एक बड़ा स्पेस बन जाएगा। इस साइड पे जब चेक करेंगे तो देखिए चाइल्ड एंकल सीट्स को यानी आइसोफिक्स सीट्स को लगाने के यहाँ पे ये लॉक प्रोविजंस दिए हुए हैं। तो दोस्तों हमने आपको इधर का एरिया चेक करा दिया, फीचर्स बता दिए हैं। अब ड्राइविंग सीट में बैठ के हाई लाइन के बाकी और फीचर्स बताते हैं। तो देखिए जब आप इसके ड्राइविंग सीट में बैठेंगे तो आपको थोड़ा सा ये पैनल ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो प्रीमियम है। सबसे पहली चीज़ तो आपको बड़े साइज़ का 10 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, जिसमें wireless Android Auto, Apple CarPlay जैसी कनेक्टिविटी मिल जाएगी। हालांकि इस वाले वेरिएंट में दोस्तों नहीं दिया हुआ है नेविगेशन सिस्टम, लेकिन फ़ोन को कनेक्ट करने का यानी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाएगी। ये देखिए एप्पल कारप्ले का मार्क आ रहा है।
और इसके अलावा जो है इस साइड पर अगर हम बटन चेक करेंगे तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल को जो है ऑन ऑफ करने का बटन है। जो बेसिक वेरिएंट मैंने आपको दिखाया था उसमें कुछ बटन्स यहाँ पे दिए हुए थे, बट उसको हटा के वो कर दिया है इस वाले वेरिएंट पे म्यूज़िक सिस्टम पे। तो यहाँ पे आपको प्रीमियम म्यूज़िक सिस्टम मिल जाएगा और साथ में प्रीमियम एसी मिल जाएगा, क्योंकि ये है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वाला एसी। तो यहाँ पे सारे जितने भी अभी बटन्स चेक कर रहे हैं ये सब ऑटोमेटिक दिए हुए हैं। आपको बस टेम्परेचर को सेट करना है, वो टेम्परेचर ये केबिन पे मेंटेन करेगा। तो ये वाला पैनल खूबसूरत भी है और ज़्यादा यूज़फुल भी है। ऑटोमेटिक एसी में फ़ायदा ही मिलता है कि केबिन पे टेम्परेचर मेंटेन रखता है। मैनुअल में क्या होता है, आपको जब गाड़ी ज़्यादा ठंडी हो रही है तो जो है बार बार ऑफ़ करना पड़ेगा, ऑन करना पड़ेगा, बट यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली उसको कंट्रोल कर देता है। एक और premium फीचर मिलता है वायरलेस चार्जर, इस वेरिएंट में आ जाता है। दो टाइप सी चार्जिंग पोर्ट इसमें आगे भी दिए हुए हैं और इस साइड पे देखिए तो मिल जाएगा जो है एसेसरी सॉकेट। इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा दो कप होल्डर्स हैं, आगे आर्म रेस्ट है, स्लाइडर फीचर के साथ दिया हुआ है। अंदर तरफ बॉक्स आप इसमें चेक कर सकते हैं। इसके अलावा स्टीयरिंग जो है वो एडजस्टेबल है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक पोजीशन पे इसे हम सेट कर पाएंगे। अच्छी चीज़ है। यहाँ पे कुछ टाइम पहले जब इसमें अपडेट्स आए थे तो ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स दोस्तों इसमें ऐड कर दिए गए। तो अगर आपने ऑटो करके लीवर को रखा हुआ है, अंधेरे को सेंस करेंगे, हेडलैम्प्स ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएंगे, जो कि पहले सिर्फ इसमें टॉप लाइन यानी टॉप मोस्ट का फीचर था, अब ये सेकंड टॉप का फीचर बन गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे रेन सेंसिंग वाइपर्स भी इसमें ऐड कर दिए गए हैं, जिसका सेंसर कुछ यहाँ पे लगा हुआ है। अगर पानी बरसेगा तो ये सेंसर सेंस करेंगे और ऑटोमेटिकली वाइपर्स को स्टार्ट करेंगे। तो अगेन ये एक premium फीचर आपको इस वाले वेरिएंट पे मिल जाता है। चलिए अब इस साइड पे आपको बॉक्स चेक करा देता हूँ, जो कि देखिए इस वाले वेरिएंट से कूलिंग फीचर वाला ग्लव बॉक्स मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको चेक कराए हैं हाई लाइन वेरिएंट, जो कि इस गाड़ी का मिडिल वेरिएंट है, और सारी चीज़ें हमने आपको चेक करा दी हैं। ट्रांसमिशन की बात करते हैं तो ये गाड़ी मैनुअल एंड ऑटोमेटिक दोनों में आती है। फिलहाल मैं आपको ये सिक्स स्पीड मैनुअल पे चेक करा रहा हूँ, ऑटोमेटिक में थोड़े से फीचर्स अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पे रिवर्स गियर लगाने के लिए क्या करना है आपको, ऐसे लीवर को डाउन करके कुछ इस तरीके से जैसे ही रिवर्स गियर लगाएंगे तो देखिए पीछे का कैमरा स्टार्ट हो गया विद गाइडलाइंस दी हुई हैं, सेंसर्स बीप कर रहे हैं। हालांकि गाइडलाइंस जो है मूव नहीं करती हैं स्टीयरिंग के अकॉर्डिंग, ये स्टैटिक गाइडलाइंस है, बट स्टिल रेड लाइन के पास जैसे कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो आपको गाड़ी को रोकना है। तो यहाँ पे दोस्तों मिल जाते हैं काफ़ी सारे फीचर्स, काफ़ी premium features हैं, जैसे कि जो है music system, automatic AC, wireless charger जैसे कई सारे फीचर्स दिए हुए हैं। सेफ्टी वाइज बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल मैंने आपको बता ही दिया। दो एयर बैग्स यहाँ पे मिडिल वेरिएंट तक आते हैं, एक एयर बैग इधर है और एक एयर बैग यहाँ पे फ्रंट पे दिया हुआ है। सिक्स एयर बैग्स के लिए आपको जाना पड़ेगा इस गाड़ी के टॉप लाइन की तरफ। उसके नीचे अभी दोस्तों फिलहाल दो ही एयर बैग्स Volkswagen Taigun में आ रहे हैं। सारी चीज़ें चेक करने के बाद कैसा लगा ये वेरिएंट हमें ज़रूर बताइएगा। साथ में दोस्तों अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं और आपने अभी तक Car Duniya channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। Thank you for watching Car Duniya.